हेलो दोस्तों, कंप्रेसर सीरीज की नई वीडियो में आपका स्वागत है। आप देख रहे हैं मेरा चैनल zig zag technical और आज हम बात करेंगे एयर एंड ऑयल सेपरेटर के बारे में। स्क्रू टाइप कंप्रेसर में एयर एंड ऑयल सेपरेटर क्या होते हैं, किस तरीके से काम करते हैं, उसके बारे में आज हम पूरा डिटेल में जानेंगे। तो जैसे कि आपने कहीं पर भी इंडस्ट्री में काम कर रहे हो या फिर कहीं पर भी हमारा screw type element screw type compressor हमारा यूज होता है, एयर कंप्रेसर, तो वहाँ पर इस तरीके से आपने अगर कभी ओपन किया हो तो इस तरीके का टैंक आपने देखा होगा। ये सिलेंड्रिकल एक टैंक होता है, इसे ही हम लोग इसे ऑयल एंड एयर सेपरेटर बोलते हैं। तो इस सेपरेटर टैंक का जो एक मेन कनेक्शन होता है वो होता है फ़िल्टर एलिमेंट। जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे, यहाँ पर फ़िल्टर एलिमेंट लगा हुआ है। उसके बाद जो कंप्रेस्ड एयर और ऑयल जो मिक्सचर होता है वो इस सेपरेटर टैंक में पहुँचता है, जो कि लुब्रिकेशन ऑयल जो इसमें यूज होता है वो हीट को इंजेक्ट करता है। जो हमारे स्क्रू एलिमेंट में जो सील वगैरह होती है उसमें से हीट को इंजेक्ट करने के काम आता है और सीलिंग एजेंट के तरह भी काम आता है। मैं ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियो बना चुका हूँ कि ऑयल को क्यों यूज किया जाता है। आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं मेरा वीडियो कि एक screw type element, screw type compressor में ऑयल को क्यों यूज करते हैं। तो अभी जो हमारा यहाँ पर इस पाइप से हमारा क्या होगा, इसके नीचे एक पाइप लगी रहती है दूसरी तरफ से, तो उससे क्या है एयर एंड ऑयल का जो मिक्सचर होता है वो इस सेपरेटर टैंक में आता है। और उस सेपरेटर टैंक में हमें इस चीज़ को देखना होता है कि हमारा जो एयर एंड ऑयल का मिक्सचर है वो अलग-अलग होना चाहिए। मीन्स इस सेपरेटर टैंक में हमारा एयर एंड ऑयल को अलग-अलग किया जाता है by the process of filtration. Means यहाँ पर हमारा एक फ़िल्टर एलिमेंट लगा रहता है जिसे हम बोलते हैं एयर सेपरेटर कार्टेज बोलते हैं, उसे हम लोग यूज करते हैं जनरली। इस तरीके का एक एलिमेंट आप देखेंगे, हम इसे ड्यूरिंग सर्विस के दौरान भी चेंज करते हैं। तो अभी बेसिकली मैं पहले इसके ऊपर ही बात करता हूँ, इस सेपरेटर टैंक की कंस्ट्रक्शन के ऊपर मैं बात करता हूँ। तो जो हमारा फ़िल्टर एलिमेंट से या एयर एंड से जो हमारा मिक्सचर आता है वो इस, इस तरीके से इस टैंक को डिज़ाइन किया जाता है कि एक, एक सर्टेन एंगल पे हमारा ऑयल इसके अंदर पहुंचता है, जिससे क्या होता है कि 80% जो हमारा ऑयल होता है, 80 टू 85 जो परसेंट ऑयल होता है वो ये, ये जो मैं कार्टेज दिखाया हूँ इस पर डायरेक्टली, डायरेक्टली टच नहीं होता, मीन्स इस पर डायरेक्टली जाके टकराता नहीं है, क्योंकि अगर इसे डायरेक्टली टकराएगा तो ये फट सकता है। तो इस तरीके से डिज़ाइन किया जाता है, एक सर्टेन एंगल में घूमता है, जिससे ऑयल क्या है, ऑयल की जो 85% ऑयल है इसके अंदर इस तरीके से सर्कुलेट करता है कि वो बाद में जाके नीचे इकट्ठा हो जाता है। और जो क्योंकि कंप्रेस्ड एयर के साथ में ऑयल आ रहा है तो काफ़ी स्पीड से इसमें प्रोसेस होती है। तो जो ड्रॉपलेट्स बनते हैं, जो 50% 20% जो ड्रॉपलेट्स बनती हैं, जो स्प्लैश बनती हैं, मिस्ट जो उसके अंदर बनेगा, उसको हटाने के लिए यहाँ पर ये फ़िल्टर कार्टेज लगाई जाती है। ये सेपरेटर कार्टेज बोलते हैं इसको इसको यूज किया जाता है। तो इससे क्या है, ये जो बाहर से इसकी जो जाली है, मैश है, वो डायरेक्टली इससे टकराने से रोकती है, ताकि ये जो अंदर का जो पेपर बेस्ड एक फ़िल्टर एलिमेंट्स होते हैं, इसे डैमेज ना हो। तो इससे क्या है, इसके टॉप से, यहाँ पर से टॉप में अगर आप सेपरेटर का टॉप देखेंगे, जैसे कि यहाँ पर ये है एक सेपरेटर टैंक के अंदर, तो यहाँ पर हमारी कार्टेज रुकती है और इससे नीचे हमारा एयर इस तरीके से सर्कुलेट होता है। यहाँ पर आप देखेंगे तो इसके नी-, इसके नीचे वाले जो कॉर्नर है वहाँ पर से हमारा, यहाँ पर से, यहाँ पर हमारा नीचे से एयर एंड से ऑयल आता है। तो इस तरीके से गोल गोल घूमता है, तो जो एट्टी परसेंट जो ऑयल है वो तो सर्कुलेट होके बीच से ही दूसरी तरफ चला जाएगा, कूल, कूलर की तरफ चला जाएगा। जो, जो, जो बारीक बारीक कण बनते हैं, जो ड्रॉपलेट्स बनती हैं ऑयल की, वो ऊपर जाके टकराएंगे, तो यहाँ पर जो हमारा एलिमेंट लगा होगा वो उन्हें रोकेगा, तो एयर जो होगी वो ऊपर से निकल जाएगी। ऊपर यहाँ पर हमारा इसके ऊपर एक कवर होता है, कवर से मैं आपको दिखाऊंगा कि ये देखिए, ये इस तरीके से ब्लो डाउन वाल्व और चेक वाल्व यहाँ पर लगा रहता है। यहाँ से एयर निकल जाएगी, क्योंकि एयर तो ऊपर से निकल जाएगी, लेकिन ऑयल क्या है हमारे यहाँ इस जगह से आगे फिर सर्कुलेशन में जाएगा, क्योंकि ए ऑयल तो एयर को तो हम यूज कर रहे हैं फैक्ट्री के अंदर, लेकिन ऑयल जो हमारा वो लगातार इस कंप्रेसर के अंदर सर्कुलेट करना चाहिए, ऑयल का लॉस नहीं होना चाहिए, क्योंकि ऑयल हम लोग एक लिमिटेड अमाउंट में डालते हैं, ड्यूरिंग सर्विस के दौरान ही डालते हैं, तो हमारा ऑयल एयर के साथ नहीं जाना चाहिए, ऑयल हमारा सर्कुलेट होना चाहिए। और ऑयल बार बार कूल होगा, फिर यहाँ एयर, एयर एंड में जाएगा, फिर सर्कुलेट होगा और हीट होगा, फिर कूलर पर जाएगा, कूलर से रिटर्न होके एक क्लोज लूप की तरह काम करेगा। तो ऑयल को एयर से अलग करने के लिए ही separator, oil and air separator tank को यूज किया जाता है, और इसमें बहुत सारी अलग-अलग चीज़ें जुड़ी रहती हैं। अ, मैंने ऑलरेडी पार्ट्स के ऊपर वीडियोस बहुत सारी बनाई हुई हैं, कंप्रेसर के जो अलग-अलग पार्ट्स होते हैं, अ, किस तरीके से यूज में होते हैं और किस तरीके से काम करते हैं, उसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। अ, तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। अ, बने रहिए मेरे साथ और सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और लाइक कीजिए, अ, चैनल, अ, वीडियो को मेरे, अगर आपको कुछ सीखने को मिला इससे। धन्यवाद दोस्तों।